नमस्कार मित्रों, आज का टॉपिक है what's wrong with the RSS RSS के साथ क्या गड़बड़ है जो वो युवाओं को भटका देती है, अपने मंजिल से भटका देती है और रास्ते में बहका देती है। आइए बात करते हैं। पहला है लॉ बेस्ड एक्टिविज्म के खिलाफ एक प्रकार का टाइम पास करती है वो। आप मीटिंग्स में जाइए, सीनियर एक्टिविस्ट को जैसे ही आप कहेंगे कि लॉ ड्राफ्ट बताइए, आप लॉ ड्राफ्ट बताइए कि कौन सा लॉ आप लाना चाहते हैं जिससे कि हिंदू धर्म मजबूत हो जाए, जिससे कि हम पाकिस्तान का आक्रमण रोक सके, चीन का आक्रमण रोक सके, जिससे कि गौ हत्या रुक सके, जिससे कि देश में गरीबी मिट सके। तो ये कहेंगे ये सारे काम कानूनों से हो ही नहीं सकते, ये सारे काम कानूनों से हो ही नहीं सकते। हमारी सरकार है तो क्या, हमारी सरकार है तो क्या, काम तो आपको ही करना है, काम आपको ही करना है और आपके घर के करीब करना है, या फिर इनके जो नेटवर्क है शाखा में जाना है, शाखा में आप आइए, मॉर्निंग वॉक कीजिए और अपने मुद्दे को डिस्कस कीजिए और चले जाइए। आपने हमें सरकार, हमने मतलब RSS ने बीजेपी को सरकार बना के दे दी, तो अब बीजेपी की कोई जिम्मेदारी नहीं है कि सारे प्रॉब्लम्स को लॉस के, लॉ यानी कि कानून के जरिए, किसी ना किसी कानून के जरिए सॉल्व किया जाए। यहाँ तक कि ये उसका ड्राफ्ट भी नहीं देना चाहते, और यदि आप इनको ड्राफ्ट दिखाएं तो ये उस ड्राफ्ट पे चर्चा नहीं करना चाहते। इनकी मीटिंग का मोटो ऊपर से निर्धारित होता है, यानी बीजेपी बताती है इस टॉपिक पे बात करेंगे, इसका लॉ, इसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते, भैया तुम करो। और चिंदी पिंदी काम ये करते रहेंगे अपने स्पॉन्सर्स के जरिए। और जहां आप नैरेटिव की बात करो कि नैरेटिव आप सेट कीजिए, फंडिंग लगाइए, तो ये घंटा नैरेटिव कभी सेट नहीं करना चाहते। ये उल्टा उल्टा कहेंगे कि सरकार बना दो, जहां सरकार नहीं है वहां भी हमारी सरकार बना दो, सारी समस्या सॉल्व हो जाएगी। तो क्या जहां आपकी सरकार है वहां मुद्दे सॉल्व हो गए? एक तो है जेएनयू का मुद्दा, दिल्ली में पुलिस आपकी, जेएनयू पे फंडिंग आपकी, तो नैरेटिव, नैरेटिव कम्युनिस्टों का चलता है और आप कहते हो कि हम इस पे कुछ नहीं कर सकते। भैया वो प्रोफेसर हैं, उनकी सैलरी बदल दो, प्रोफेसर की सैलरी दो लाख रुपए से बीस हजार कर दो, जितने ये ह्यूमैनिटीज वाले सब्जेक्ट हैं इकोनॉमिक्स फिलोसॉफी, पॉलिटिकल साइंस, ये सब ख़त्म कर दो, फिजिक्स विजिक्स के चलने दो, क्योंकि उसको पढ़ाने के लिए तो इंटेलेक्ट चाहिए होता है। फिर आता है गन लॉस का विरोध। तो ये कहते हैं कि हम तो लड़ लेंगे, हम लड़ भी लेंगे, जीत भी लेंगे, और सावरकर वावरकर पे ये अपना क्लेम करते हैं। सावरकर और यहाँ तक कि नाथूराम गोडसे कोई भी इनकी पैदाइश थी नहीं, इस पे क्लेम करते हैं और कहते हैं हम तो लड़ लेंगे, हम तो जीत लेंगे, अपनी लठ दिखा के। भैया सावरकर पे तुम क्लेम करते हो, सावरकर ने बंदूक से मारा था ना, बंदूक सप्लाई किया करते थे बड़े बड़े क्रांतिकारियों को, तुम बंदूक क्यों नहीं सप्लाई करते? तुम तो बोलते हो लठ बजा देंगे, लठ। वीएचपी के कार्यकर्ता लठ लेके आ जाएँगे, जहाँ समस्या होगी लड़ेंगे। अरे आईएसएस को आईएसएस को धुन पाओगे तुम लठ से? अमेरिका की सेना है हमारी दुश्मन, और तुम आईएसएस से नहीं लड़ सकते, तालिबान से नहीं लड़ सकते लठ के साथ। लठ के साथ यहाँ तक कि ये जो छोटी मोटी कम्युनल वायलेंस होती है, यहाँ भी पिट के आ जाते हो, बोलते हो हमारी सरकार है, हमारा सब है। पूछो ना, ऊपर वालों से बताओ, ऊपर वालों से हिसाब मांगो कि दो पैसे, दो फंडिंग, दो हमें पावर। कोई नहीं देना चाहता पावर। ये पावर पूरी केंद्रित है एकदम मंत्रालय के पास और कुछ और हाथ हैं नागपुर में, और ये बिल्कुल भी राइटिस्ट नहीं है। जो तीसरी शिकायत है, पूरा देश कहता है, मतलब कि बहुत लोग कहते हैं, मीडिया वीडिया कहते हैं कि बड़ा कट्टर हिंदूवाद फैलाते हैं। अरे जरा सा हिंदूवाद ये लोग फैला नहीं पाते। हिंदुओं को सबसे पहले गुस्सा होना चाहिए कि तुम सी एन आर सी लाइए, कैसा घटिया कानून है। बांग्लादेशी आज भी आ रहे हैं, उन्होंने सबने अपने आईडी कार्ड बनवा लिए हैं, पाँच दस हजार रुपये एनजीओ को पहुंचता, एनजीओ के माध्यम से मिलता है और काउंसिलर लिख के दे देता है, आईडी कार्ड बन जाता है। ये कैसा कानून आपने लाया? बांग्लादेशियों को हटाने का बहुत अच्छा तरीका है, लेकिन ये लोग लागू बिल्कुल नहीं करना चाहते। फ़ोन ट्रैक कीजिए, जो पैसे भेजता है बांग्लादेश, जो फ़ोन पे हफ्ते में तीस चालीस कॉल से ज़्यादा करता है, उसकी रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग सुन लीजिए, तो साफ पता चल जाएगा कि कौन आ रहे हैं इलीगल रेफ्यूजी इन्फिल्ट्रेटर। और दो चार को फांसी पे टंगा दोगे तो किसी की हिम्मत नहीं होगी। और कट्टर बन के वोट लेना चाहते हैं, कट्टर दो चार काम भी तो करें। काम तो सारे मतलब कि राहुल गांधी से भी उधर लेफ्ट वाले काम, ढीले ढाले हरकतें। उसके बाद है भाषा की प्रॉब्लम, ये भाषा की प्रॉब्लम क्यों नहीं सॉल्व कर सकते? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के पास क्या पैसे नहीं है? क्या भारत में भारत में संस्कृत को दो तीन साल कुछ इंसेंटिव दे के बड़े पैमाने पे पढ़ाया नहीं जा सकता? इसराइलियों ने तो किया, या भाषा हिब्रू तो डेड हो चुकी थी दूसरे विश्व युद्ध के बाद। उन्होंने फंडिंग लगा के मरे हुए देश पे, हमारे को तो आज़ाद हुए पचहत्तर साल हो गए, मरे हुए देश पे फंडिंग लगा के हिब्रू को जिंदा कर दिया। संस्कृत तो जिंदा है, संस्कृत को फैला के संस्कृत के माध्यम से क्या ये एकाकीकरण नहीं कर सकते? खाली हिंदी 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 हार्टलैंड। और साउथ में तो ये अलग तरह का खेल खेल रहे हैं। मतलब ये जो स्टेटमेंट आए हैं कुछ नेताओं के कि हिंदू धर्म कैंसर के तरह है, और ये इसकी भी फंडिंग RSS नहीं करी है कि बस गुस्सा होके एक बार वोट अपने साइड आ जाए, कुछ तो हमें करना नहीं है। मंदिरों पे कब्जा, मंदिरों पे इतना कब्जा हो रहा है, कोई हिंदू सेंट्रल बोर्ड की डिमांड की है इन्होंने? एक जो प्रस्तावित कानून है वो तो बहुत ही घटिया है, उसकी चर्चा बाद में करेंगे, पर इन्होंने सात आठ साल से कुछ क्यों नहीं किया? और ये जो थोड़े बहुत सख्त कदम दिखाते हैं कि 370 हमने हटा दिया, राम मंदिर हमने बनवा दिया, तो ये अमेरिका की बैकिंग से हो रहा है। अमेरिका की बैकिंग से, खुद की इनकी औकात नहीं है। अगर होती तो पंद्रह में कर देते, बोलेंगे मेजोरिटी नहीं थी। अरे काय की मेजोरिटी चाहिए? लाते तुरंत मेजोरिटी लाते, सरकार गिर जाती तो तुरंत मेजोरिटी, फिर से चुनाव होते, तुरंत मेजोरिटी मिल जाती। पाँच साल खींचने की क्या जरूरत थी? तो अमेरिका तब सपोर्ट नहीं कर रहा था। अब चीन के खिलाफ सख्त कदम उठाने पड़े, चीन के खिलाफ देश को एक कैमल बनाना पड़ा, जिसके बाद अमेरिका का सपोर्ट मिला और ये दो चार काम हुए। उसके बदले में भी ये हमसे मांगेंगे कि तुम जाके आईएसएस के खिलाफ लड़ो, तालिबान के खिलाफ लड़ो। तालिबान तो लगभग आ ही चुका है। ओसामा बिन लादेन को कहाँ से पकड़ा गया था? वो एरिया पीओके के अंदर आता है, ठीक है। जो कहते हैं पीओके हमारा है, पीओके हमारा है, वो एरिया पीओके के अंदर आता है। धन्यवाद।